हेलो यवरीवन आफ सबका स्वागत है हमारे यूट्वग चैनल शायाम इसमल माले ुक्त चैनल को अज़ें । कितनी मोटी से कम से कम चार बाएं के बराबर की हम मललाई बद्दाएंगे देखिए कैसे दूद में पड़ती है यह हमारा वासी सुद्ध घर कभा मिलकर इसमें एक बून भी पानी नहीं है तीक है इस सीच का धियार रखें कर पानी होगा तो फिर नहीं बनें घृत करते हैं यह देखिए पतीले में पानी विल्कुल भी नहीं है लेकिन थोड़ा सामन में कड़ें लेटर है देखिए दूढ बिड करें एक साथ करेंके जिसे मलाई हर्umm मोटी पढ़ेंगे ठीक है और इस दूनों भर्तनों में थोड़ा-थोड़ा पानी एड़ करेंगे ये गहाई Stateी ग्राइश्च पानी है ये घृट का दूद की पे पानी नहीं ता इसलिकर डालेंगे और इस दुल के इस ही वे बरतन में डालनेगे कुई बहुत सार्व दूदा दूद है अज्ब्सक्रन बारी हो किरो हम फाल Industry दोद में सिर्फ एक ग्लास पानी हमने डाला जो कि उबालते समय वह जल जाएगा उसमें ज्यादा नहीं रहेगा पानी तो चलिए इसको बॉयल करते हैं यह देखिए हमने फ्लेम को अन कर दिया है और इसको हम गरम करेंगे ठीक है अच्छा से वाल करेंगे नौरात रागा है तो हमको साफ सुद्ध घी चाहिए होगा उसके लिए हम बता रहे हैं आपको तो देखिए कैसे मोटी मलाई पड़ती है ठीक है यह देखिए इसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे जैसा है वैसे ही गरम होने देंगे ठीक है इसको भस धग देंगे जिसे किसमें कुछ पूरी देखिए और आप वीडियो पूरी देखिए लेगा इसकी मत करेगा तो देखिए का इसमें हम बाद में चार या पांच टिप बताएंगे आपको जिसे कि आपके दूद में भी बहुत अच्छी बहुत मोटी कंगरम चार रोटियों के बराबर की मोटी मलाई पड़ हमें इस पूरे दूद को बाइल करने में 15 मिनट लगें तो आपको दिखाते हैं यह देखिए गाइस 120 मिनट हो रहा है और देखिए हम पांच मिनट का टाइमर लगाएंगे ठीक है यह देखिए सेट कर रहा है मापको दिखा रहा है आपको माइनस कर रहा है यह देखिए आ के पॉइंट सिर्फ टू पॉइंट है ठीक है और हमने 16 वार्ट पर गरम किया था जिसमें में 15 मिट लगे हैं ये एक से डेड़ किलो तूथ गरम करने में तो देखें आप पांच मिट बात ये खुद बंद हो जाएगा अपने आप तो देखते रहे हैं ये देख सकते हैं एक में रहे गया है खाली वाइल होने में तो अभी देखेंगा इसमें बीब की आवाज आएगी और ये इंडेक्शन बंद हो जाएगा और ये देखें दो ही पॉइंट पर वाइड हो रहा है आपने इसमें सारा का सारा आपको बताया है जिससे कि आपके भी चार से पांच रो ये देखेंगा इसमारा इंडेक्शन बंद हो चुका है चलेगा इस एक बार ये आपको दिखा देते हैं ये देखेंगे दूर हमारा बाइलो के ऐसे हुआ है तो इसको अब रख देंगे बिल्कुल ठंडा हो जाए ठीक है उसके बाद मिलते हैं इसको ठंडा करने के बाद वीडियो लास्ट तक देखेंगा क्योंकि लास्ट में हम इसकी पूरी की पूरी ट्रिक एंड ट्रिक्स बताएंगे आपको जो कि आपको बहुत हेल्प करेगी तो कि गास कितनी मोटी इस पर मलाई पड़ चुकी है ये देखेंगा तो आप जिको हम ओवर नाइट के लिए में रखेंगे तो मिलते हैं अब ही समय जो का है मौर्णिंग में सुषब ये देखेंगा है कि इतनी मोटी मलाई पड़ी आप देख सकते हैं ये देखेंगा रहा है आप बडसे याहत कर योई है क्टी इह देखिया है। तो यह थूरो юit उसको निकाल के लग रखते हैं हम इस बातर में प्याव बर्तर में निकाल के रखेंगे संसरी हमारे में इसे ऐं 550 से किनारों दे टीकषygen और दो कि इस बातर्लमें हम आपको डाल के रिखा थे सहुआ है यह कि यह देखें तो सोचे साथ दिन में लगवा कि एक केजी हो की ना इतनी सारी मलाई निकाल के देखिए बस कुछ बातों का ध्यान रखें जो कि हम अभी टिप देंगे आपको उनका ध्यान रखिएगा बस गाय सब हम कुछ टिप्स देंगे जिनका आप ध्यान रखना बस और जादा कुछ नहीं तो कि जो यह मलाई हम बताते हैं निकालना यह भैस का मारा घर का दूर है और इसमें पानी बिल्कुल थोड़ी मात्रा में डाला है नंबर दो नंबर तीन इसे और देखिए दूर में एक उबाल आने के बाद में गरीब-गरीब पांच मिनट तक उसको पकने देना अ जब दूद पूरी तरह से ठंडा हो जाए फिल फ्रेज में रख दें ओवरनाइट के लिए या ओवरनाइट ना हो सके तो चार से पांच गंटे जरूर रखें जिससे कि उसकी मलाई अच्छे से जम जाए एक बात और गाईज अगर आप दूद बाहर से लेते हैं तो उसमे पानी बिल्कुल ना डालें क्योंकि उसमें पानी वो लोग मिलाए रखते हैं प्योर दूद नहीं देते हैं तो इस वज़े से और लास्ट में सबसे बड़ा पॉइंट कि अगर बच्चे दूद पीते हैं तो उसमें यह काम ना करें क्योंकि इसका फैट पूरा निकल जात तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइबरें और सेयर करें थैंक्यू मिलते हैं नेक्स डेस्पी रहें